हेलो स्टूडेंट स्वागत है आप सभी का एक बार फिर्ट से हमारे इस ओफिशल यूटुब चैनल में जिसका नाम है एसोल सोलिशन मैं चंदन कुमार हाजीर हूँ आप सभी के सामने अपनी एक और नहीं वीडियो के साथ आज की ये नहीं वीडियो हमने आप लोगों के लिए इसलिए बनाई है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कि इस साल भी पिछले साल की तरह अपना ओपन बुक एक्जामिनेशन देने वाले और वो थर्ड यर के या फिर एक्स स्टूडेंट है चाहए वो सल के हैं, चीड स्टूडेंट के हैं या फिर रेगुलर कॉलेज के स्टूडेंट है उन सभी students का कहना है कि sir last year जो third year का political science का paper हुआ था आपने उनका तो बता दिया हमारे लिए भी कुछ कीज यह बहुत सारे students का कहना है कि sir globalization की हमारी back है या globalization का भी हमें paper देना है globalization के paper के बारे में भी बता दीजिये कौन-कौन से question important है guys पहली बात तो यह बता दूँ मैं हर एक subject क important question की अलग से वीडियो आएगी इस वीडियो में हम यह बात करेंगे कि last year क्या question paper आये था क्या question paper का format था किस तरीके से question paper आ सकते हैं और किस तरीके का क्या चीज़े रहने वाली है तो question paper से regarding आपके मन में कोई भी doubt नहीं रहने वाली है इस वीडियो के बात और आप लोग बहुत जादा help मिलेगी और आपको बहुत जादा फायदा भी होने वाला है तो यह question जो है अगस्त के जो exam होए थे 2020 के उनका question paper है कौन सा open book examination का तो guys इसके अलावा एक paper और हुआ था जो की physical mode में भी था और इसके अलावा online भी था आप में से भी बहुत सारी बच्चे physical mode में भी या फिर online mode में जैसे भी अपना paper देना चाहते हैं सुल उनके लिए विवस्ता करेगा उन्हें अपने study center पर आना पड़ेगा और वहां पर उनकी exam की विवस्ता की जाएगी तो यहाँ पर सबसे पहली बात अगर आप लोग हमें कोई query पेजना चाहते हैं तो यहाँ पर विद्यारती को और एक students को वीडियो मिले उसके लिए आप अधिक से अधिक मित्रों तक अधिक से अधिक groups तक इस वीडियो को शेर कर सकते हैं यहाँ पर सबसे पहले जब आप question paper को download करें तो आपको तीन चीज़े देखनी है सबसे पहले title of paper यानि paper कि subject का है आपको यानि ज इस दरी चीज़ आप लोगों को अपना year या semester जो भी है उसमें mention होगा आपको ये चीज़ उसमें देखनी है इसके बाद मैं बता दूँ कि last year जातर paper में जब मैंने आपको political science का paper दिखाया था उसमें भी बताया था कि बच्चे बहुत सारी गलती कर रहे थे क्या कि जैसे आ time लिखने का उन्हें 3 गंटे का मिला था और 1 गंटा अतरिक्त मिला था question paper download करने का और question paper upload करने का तो वही चीज़ आप लोगों के लिए साथ भी अगर आपके पास में 2 गंटे लिखे वे आते हैं तो आप ध्यान रखना 3 गंटे आप लोगों को दिये गया है और 1 गंटे ज यहां पर अगर आप देखंगे तो आपको किसी एक ही language में answer देना है English तो English सारी question Hindi तो सारी question Hindi यह आपकी choice पर उन्होंने छोड़ाए इसके बाद में 4 question ही attend करने है political science की तरह आपको इसके अंदर और यहां पर आपको सबसे important चीज में बता दू अगर 4 question आपको attend करने है कास त practical नहीं होता कोई attendance की marks नहीं होती तो एक question आपके लिए बन जाता है 25 marks का और इस 25 marks का बनने के बाद में आपको answer लिखना है ज्यादा आप पहले से ही इस बात को दिमाग में बिटा ले तो यहां पर आप हम बात करेंगे questions की क्या-क्या questions आपके paper में आई थे और क्या-क्या question आपके आ सकते हैं उन्हीं chapter से संबंदित अगर आप देखोगे अपनी globalization books को चाहे आपके पास में hard copy होगी hard copy नहीं है तो आप soft coffee में कैसे कोई भी आपको study material डाउनलोड गरना है तो आप लोगों के लिए मैंने video बना दिये आप i button पे click करके देख सकते हैं वह video अगर आपके पास में books नहीं आप confused हो रहे हो कि मैं क्या लिखूंगा क्या नहीं लिखूंगा क्योंकि guys मैं आपको बता दू 25 नमर का paper है और आपको घर बैटके जब books खोल के आपको paper करने का मौका दिया जा रहा है तो आप इतना easy मत लेना जितना easy last year के बच्चों ने भी रहा था और अ अब अगर आपने कोई भी दिक्कत करी ऐसी आपने जानमूच क्यों कोई problem करी तो मैं क्या शायद आपकी कोई भी मदद ना कर पाए यहां पर हम देखेंगे सबसे first question यहां पर जैसे क्या आप देख सकते हैं first question आया है कि वैश्विकरण क्या है तो वैश्विकरण अगर मैं बात करता हूं तो भई अगर मैं यह लिख दू कि वैश्विकरण एक बहा हो है एक देश से दूसरे देश के अंदर सोतंतर रूप से वैक्ति वस्तुप पूंजी ज्यान मुद्रा का सोतंतर प्रवा है यह वैश्विकरण है मैं इतनी सी बात बोल दूँ यह बार में जितना कुछ आता है सब कुछ बताना है आप कई कई परिवाशा ही लिखेंगे जैसे मैंने एक परिवाशा बताई आपको भी दूसरी परिवाशा है तीसरी परिवाशा है तिन तिन परिवाशा है इसके आयाम भी बताओगे क्या फाइद है आयाम में क्या नुकसा तीनों में similar आपको ये question देखने को मिलेगा वैश्वी करण से history में probably कम है बट quality और इसमें संभावना पूरी की पूरी है वैश्वी करण, भुमंडले करण और globalization एक ही होता है confuse नहीं होना यहाँ पर आपको ये question तियार करना है इसकी videos बनी हुए है, मैं playlist आपको लोगों के लिए बता दूँगा अगर आप लोगों ने अब तक अपने notes प्रिपेर नहीं गरे तो आप वहाँ से notes उपने prepare कर सकते हो, इसके साथ-साथ यहाँ पर आप देखेंगे अगला है चेत्रिय वे बहुपक्षिय समझोते का संपूर इत्यास बताना है अब यह एक तरीके से आपको बताना है चेत्रिय और बहुपक्षिय समझोते सबसे पहली बात तो कौन कराता है चेत्रिय और बहुपक्षिय समझोते दूसरी बात इत्यास इसका क्या है तो वही जो मैंने आपको IMF, WB और WTO को पढ़ाते समय भी बताया था Britain Woods Sessions था, वहां का इत्यासिक प्रिष्ट भूमी से इस question की तियारिक करनी है और ये ध्यान रखना आपका ये question इस तरीके से आपका इस साल भी पूछने का पूरा संभावना है इसके बाद में अगला question है WTO के उपर, World Trade Organization ये प्रमुख इसके क्या मुद्दे हैं, यहाँ पर मुद्दे अभी भी आप लिख ले तो major issue बताने आपको कि किन किन चीजों पर ये काम करता है, एक तरीके से कारे WTO के कारे, WTO के कारे क्या होता है, यह से दो देशों के बीच में वेपार एक समझोते कराता है दो से अधिक देशों में भी करवाता है, दो देशों के बीच में जो होता है, वो दो पक्षिय होते और जो अधिक देशों के बीच में होते हैं, दो से अधिक देशों में, तो वो बहु पक्षिय समझोते होते हैं, वैपार से जुड़े होए अंतराष्टे कानून बनाता है, जैसे आपने सुना होगा, कॉपी राइट, या फिर आपने पेटेंट का नाम सुना होगा, अपने करवाई थी, और अमेरिका ऐसे विखसे देशों ने इसको कहा था, कि बही जन्नेटिक मेडिशन ने बनाए जाए सके, क्योंकि आप देखते हो, कि कोई भी जैसे भी COVID वैक्सीन है, भी बन रही है, आप सब को पता है, लग रही है, आप सब इस दोर में हो सकता है, आने वाल इस दी लगाये, इस रम लगाये, तो इस वज़े से उनको इस वात का अधिकार भी है, कि भी या, वो अब क्या कर सकते है, उसको पैसे कमा सकते है, तो जब तक ये फॉर्मूला जिसने डवलब किया है, उस दबाई को, उस मैडिसिन को, जब तक वो किसी और को उसका पैंट अधिसे संदियों को करवाता है, वैपार्स, दो देशों के बीच में कर वैपार्स से जुड़ेए कोई भी, अगर वो होते है, विवाद होते हैं, तो उन विवादों को सुल जाता है, अंतराश्य स्थर्थ पर वैपार्स से सम्मंधित कानून बनाता है, और जो ग्लोबला तो उसमें बहुत रख्तक इन्होंने भूमिका लिवाई दी अब यह आपका फर्स्ट चार्टर है यहां सिर्क वैश्वी कुछ गया और यहां पर पूचा गया है कि वैश्वीक रख्ता की य्याज़िका सब्सक्व करता है तो वो क्या करती है वो अपने बचाओ के लिए वो या तो देश शूड़ के जाने की बात करते है या फिल इंप्लॉयमेंट को निकालने की बात करते है फूर एक्जामपल के तौर पर मैं भी बता देता हूं अभी रिसेंटली एक केस चल रहा है कि बहिए दोजार इकिस में अभी गौर्मेट ने एक नई IT रूल लेकर आए आपने सुना होगा वाटस आपने ये कबर तो सुनी ही होगी कि फेस्बुक बैन होने वाला है ये कबर भई ट्विटर बैन होने वाला है इंस्टाग्राम भी और इतने में ही ये खबर आते आते ही आप ये सुनते हो कि अच्छे एक्जामपल से जो आपको समझ में आ जाएगा यहां पर क्या है कि भई आपने देखा होगा कि आजकल जो भगदर होती है दंगे होती है या फिर सामपरदायकता है वो वाटस आप की थूप बड़ी तेजी से लोगों की भावनाओं को आहत किया जाता है बड़ी नया से स्टम देता है याई मैं अगर मैं यहां से मैसेज कर रहा हूं और अपने किसी दोस्त को मैसेज कर रहा हूं तो यह मैसेज मैं यहां से यहां से लेken बड़ा तो यह 01 हैस्टैग ऐसी एसी कुछ कोट्स में हो जाएगा सिर्फ मैंने क्या यहां से σ willing मुझे और इनको पता होगा और कोई भी इस चैट को बीच में नहीं देख सकता इवन वाट्सअप के मालिक भी यह सिक्यूरिडी सिस्टम है लेकिन गवर्मेंट ने नया रूल आ है गवर्मेंट क्या कहना है गवर्मेंट का यह कहना है कि आप ऐसे जब दंगे फैल जाते हैं ऐसे जो बढ़क अगर किसी वाट्सअप के मैसेज की विजह से अगर कोई दंगे होते एं कूछ होता है तो उस मैसेज को हम सबसे पहले देख लें कि उसका originate कहां से हुआ है कहां से सबसे पहले उसको भीजा गया है ताकि हम उसको पकड़ ले अब यहां पर जो वाट्सअप जी का कहना है WhatsApp का कहना है कि नहीं यह क्या करता है कि यह हमारे fundamental right, right to privacy, right to privacy, निजिता का जो अधिकार है उसको प्रभावित कर रहा है कि भाईया, दो वैक्ति अपने बीच में क्या बात कर रहा है, इसको government को क्या करना, और इसके लिए हमें हर एक message जिसके, अब आप यह सोचिए कि हर एक message ज की लोगा बहुत costly हो जाएगा, इसलिए अब यह देखो, अब कल को हम यह देखते हैं कि भाईया government हमारी नहीं मानती है, क्याती है कि नहीं हम तो यह law रखेंगे, अगर आपको काम करना है तो हमार साथ काम कर लो, नहीं करना तो आप काम मत करो, अब हम यहाँ पर क्या देख आप है, जो Twitter का option बताया जा रहा है, इंडिया में, Twitter की दर आई है, लेकिन हम क्या देखते हैं यहाँ पर, हमार पास और कोई option भी नहीं है, तो हमारे जो काम है, वो कई न कई हमारी जो government है, आगे चल के हमारे इतने users है, हमारी जो अब देखो, अब एक किसान भी लाता है, उसके लिए देश में इतने protest हो जाते हैं, यहाँ पर कितने लोग, आजकल आप देखोगे, कि WhatsApp दीरे दीरे अपने आपको increase कर रहा है, कितने लोग अपनी family से video call पर connect होते हैं, कितने अपने important messages वेजते हैं, क्योंकि पोस्ट तो, मेरी जब books आती है, पोस्ट होकर, किसी भी, अगर मैं college में apply करता हूं, यसे for example, इगनू में apply करता हूं, masters के लिए, और किसी चीज के लिए, कोई भी course के लिए, तो इगनू में क्या होता है, कि book जो है, पोस्ट होकर आती है, तो वो पोस्ट वहाँ से दिखतो हो जाता है, मुझे आपकी book dispatch हो चुकी है, लेकिन real में मेर अगर पहुंची ही कि नहीं, कई पर ऐसा देखने को मिलता है, तो क्या हमारे पास ऐसे option है, अब हमारी government, हमें भी परता है, हमारी government, WhatsApp पूरी तरीके से बैन नहीं कर सकती, यही telegram का और यही Facebook और Twitter और सब चीज़ों के लिए भी है, apply होता है, तो government को आगे चलके क्या करना हो कि यह नहीं, राज्य क्या कर रहा है, वहाश्यों के कारण कमजोर हो रहा है, मैंने आपको पॉलिटिकल बहुत बार पढ़े हैं, अब राज्य का मतलब पॉलिटिकल साइंस में, या फिर जब हम एक graduation के level में पढ़ते हैं, तो यहां पर government से होता है, हमारी सरकार है, वह कमज बढ़े हैं, तो इंग्लिश में भी यहां पर देख लें, तो यहां पर पूछा जाए है कि विष्व में, हम क्या देखते हैं, विष्व की अर्थविवस्ता में लगातार बदलाव आ रहा है, तो 1970 के देखते हैं, बहुत जादे बदलाव हुए हैं हमारे, कैसे बदलाव ह जो मुद्रा है वो बहुत जादा नीचे जाती है, इसके बाद में मुद्रा यानि जो जिसे हम बोलते हैं, मुद्रा स्फीरती बोलते हैं, और इसके साथ साथ हम यह देखते हैं, कि बहुत सारे देश ऐसे हैंगे, उन देशों में खाद्यान संकट, कृष्व संकट, बहु को प्रिपेर कड़ने मैं लगसे वीडियो बनाऊँगा आप चाहते हैं इसी दरीविज थर्फ से तो आप मारी चैनल को सबस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें अधिक से दिक मिट्डुने को चले गाइस मिलते हम आपसे अपनी अगली वीडियो में जय हिन जय भारत